ये जो वर्दी की हनक दिखा रहे हैं ना साले, निकालते हैं इनकी सनक।
Gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है।
रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम गोपीचंद द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और गोपीचंद ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और गोपीचंद ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है। उबायु प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे gopichand, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो gopichand की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए gopichand द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल gopichand के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। gopichand ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर gopichand की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। gopichand का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी।
कैसा है gopichand की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। gopichand तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेधा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी।
2 मिनट, एक मिनट, एक minute.
Slow ma'am, slow please.
भाई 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 भाई,
Slow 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 sir, slow please, please sir, बस sir.
हटिए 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 भाई।
Thank you, thank you.
100 photo नहीं मिले सर। रुका रुका, हटिए हटिए भाई, रुका ना रुका ना, बाप रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, एक मिनट एक minute.
Madam जी साथ में, साथ में madam ji. Thank you sir, thank you, thank you, thank you, thank you sir.
Hello Jackie sir.
मैम डोर पे फोटो जैकी सर के साथ। जैकी सर रुकिए यहाँ पे डोर पे, इधर रुकिए
सरक थोड़ा सरक
सामने मैम। जैकी सर
रुकिए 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 मैम, रुकिए रुकिए सर, रुकिए
रुकिए ना सर, नहीं मिला।
रकुल जी अभी आए, अभी अभी आए, अभी आए। बहुत हाइट हो गई सर। यहाँ पे देखिए राइट में, राइट में।
Thank you.
Rakul ji,
Rakul ji आपका सोलो। रकुल जी हमारे पास भी देखिए आप।
या ma'am, ma'am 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 wait ना ma'am.
Sir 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 रुकिए सर, रुकिए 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 सर, रुकिए ना
सर, सर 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 रुकिए ना सर, यहाँ पर sir.
Thank you भाई।
Bye sir. Bye sir.
Bye bye, रुको ना जुनैद भाई।
भाई एक रुको ना।
भाई यहाँ पे wait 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 wait
भाई wait wait, रुकिए भाई रुकिए।
मेरे तरफ नहीं, मेरे साइड।
भाई आराम से।
चलो चलो ये बस बस बस।
जाने दो ए आ जाओ
thank you भाई।
Thank you भाई।
भाई यहाँ पे एक बार पीछे। Thank you भाई। लगा जेटी पीछे।
साइड साइड।
जुनैद भाई,
जुनैद भाई,
जुनैद भाई।
हाँ बस भाई, जुनैद भाई आ जाओ।
अरे यार देखा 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 आपने भी आ गया।
जुनैद भाई यहाँ पे, जुनैद भाई, जुनैद भाई।
चलो।
We won't let him have a coffee break yet. Karan Johar, Apurva Mehta, Somen Mishra, director and writer, Kanan Iyer, writer, Darab Farooqi, and cast, Sara Ali Khan, Abhay Verma, Sachin Khedekar, and Sparsh Srivastav.
Really amazing. Sara, if you remember, the Prime Day, that means me, I announced a movie in style, and now we are here. With just 2 days to go for your film. It's going to be premiering on Prime Video. Why don't you give us 3 reasons to watch Ae Watan Mere Watan on 21st of March on Prime Video in your trademark Sara ki Shairi wali style mein. Sara ki shairi suni hai na aap logon ne? हाँ? सुनी है? आज live dekh bhi lo. Why don't you step up ahead and tell us?
Namaste everybody. Thank you for having us here. आज मैं नहीं करूँगी शायरी, शायरी की नहीं की है मैंने तैयारी, and that's the limit of the shayari. But honestly, I just want to tell all of you people this afternoon that we've made this film with a lot of love, a lot of honesty, and I think it showcases a new side of all of us.
I call James on stage for a picture. Call him.
It's a soft film, it's a simple film, but it's a soul-hitting film. I also think that it's a story of inspiration that truly stands the test of time. I think today in 2024, a film that's set in 1942 is as relevant because I'm hoping that it seeks to inspire our youth to never lose sight of the bigger goal in life, always have your inner fortitude alive, and just do or die, because honestly, life's too short. So I really hope that you people watch the film. It's premiering, like Varun said, 21st March, so also midnight tomorrow night on Prime Video. So I hope that you accept our film that we have made with, like I said, a lot of love. So there's not any shayari going to happen. There's no masti, there's no bubbly, but there's a new and honest Sara, and I hope that you guys give her love too. So thank you.
Already have.
That was very well answered, Sara, but you're looking so pretty that James is waiting in the wings to take a picture with you. He said that Sara is looking so pretty in a sari, so Sara ke saath aaj ek photo ho jaye. And Karan, it's so lovely to see you on stage again. Come, we'll have a team picture, please.
Please, thank you.
We'll also be part of this. Zala? Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you.
Thank you, team.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Varun, our next,
Also, before we just go ahead, that's Abhay Verma. Guys, he was in Family Man.
How are you? All
He
Family Man, yes, correct.
well?
was in Family Man. He was amazing in it. And this is your, it's not a debut movie.
Hello, Ji. How are you? Good.
It's not a debut movie actually, but it feels like a debut, more than a debut actually, because something of sorts is what, there are many unforgotten stories, unforgotten heroes which we don't know about.
I'll remove
So it's story of one of those, and I think as an actor, it's the best Dharma movie to start with. <laughs>
Well said. So guys, please support Abhay as well.
and he's
It's his first big Dharma film, so support it as well. Thank you, Abhay. Thank you so much.
and absolutely incredible in the film. Thank you. Varun, our next movie is about a small town, but with very big dreams. And an aspiring filmmaker and his close friends embark on a heartwarming journey to make a film against all odds.
Wow. Nothing can come in the way. Not even budgets. Frankly, it's every producer's dream.
It is. Prime Video presents Superman of Malegaon.
क्या है ना कि मालेगांव में बहुत मचमच।
Thank you so much. We can't wait. We can't wait to watch it. All the very best, and thank you for joining us today. Thank you. Thank you.
Thank you.
All right, ladies and gentlemen, with that we conclude the list of original shows. Okay, <laughs> that was long, exhausting, but so worth it. I think I need some coffee or maybe 20 of them.
Same, Karan. I'll join you, but don't worry, we won't leave you alone. We have someone from Prime Video coming on stage to introduce the next segment.
There are two things in the world that connects us all: the air we breathe and the stories that bring us together. Our next speaker has found and cultivated stories that we couldn't imagine a decade ago and enabled creators to break convention. The man lives and breathes content. Please give it up for Vice President of International Content, James Farrell.
This is so great. I'm so happy to be here. Thank you, Karan. Thank you, Ananya.
Thank you. <laughs>
And hello, everyone. I can't tell you excited again.
Thank you, James. The stage is all yours. We're going to take your leave for a bit.
Amazing. See you.
Thank you.
As a country, India loves its movies. The love that movie fans in India shower upon their favorite filmmakers and stars is really unparalleled in the world. Recognizing this love for movies, in 2022, Prime Video India announced a foray into original movies.
Zoya Akhtar, Reema Kagti, who's also the director, writer Varun Grover, and the cast Shashank Arora, Vineet Kumar Singh, and Muskan Jafri.
Let's hear it for them, guys. First of all, I want to take this opportunity to tell you that I loved Dahaad. I think it was a really, really well-made series, one of the best. So movies about movies is actually one of my favorite genres, but this is very different kind of a film about very different kinds of films. What do you think makes this such an interesting subject, Reema?
Well, I mean, apart from being an homage to filmmaking, I think it's a film about loving, friendship, longing. There's a lot of stuff, actually. So, very excited to present the sizzle and really looking forward to the release.
And also, if I can ask you, how many days did you take to shoot this? Since they make the films in Malegaon in a very tight space, right?
Yeah, but I wasn't making the film in the same format, so it took me a little longer, unfortunately.
So, okay. So Zoya gave you more leeway. Also, being a friend, since y'all are friends, everyone knows y'all are friends, is she very interfering as a producer?
Not at all. She's more interfering as a friend.
<laughs> She's more. Zoya, anything you would like to say over here about your production?
I'm very excited. This is, I don't know on which production with Excel. And Varun has written an incredible script. The life of the characters in this film, they're real people. It's a treat to put it out there. And they were incredibly inspiring to us, who seemed a bit jaded compared to them. So that was great. And I think the most important thing was the film is about is representation. You want to see you on screen. And there are so many kinds of people, and they put themselves on screen, and that was very inspiring to do.
That's amazing. Zoya always gives a lot of people wings to fly, and this movie is testament to that. So guys, let's hear it for the team, and can we have a picture, please?
Creators Nishant Nayak and Mithun Gangopadhyay, director Archit Kumar and the cast, Tamanna Bhatia, Diana Penty and Javed Jaffrey.
Nikhil, the stage is all yours.
Okay, so I wanted to start by asking Apurva, since this is a show about partnerships and collaboration between Dharmatic Entertainment, Dharma Productions and Amazon Prime Video, we've had such a strong and long collaboration with licensed movies, original movies, original shows. What do you think is the secret behind this collaboration getting stronger every year?
So, Nikhil, I have to say, you're very correct. We've had an extraordinary journey with Prime Video. We started our journey with Prime Video actually when Prime Video set up Set up their service in India, and I'm really proud to say that 80% of our films are home at Amazon Prime. So it's really fantastic.
Woo.
We at Dharma and Dharmatic, I think what really works is that we have a shared vision with Prime. And what really, really has made this possible is the incredible teams at Prime Video. You know, we've had such an incredible time working with them because of their commitment to creative excellence and entertaining audiences with diverse content. So thank you so much. You know, every show has got us closer. We've learned, grown, adapted, and strengthened this partnership year on year.
Great, thank you. This is for Tamannaah, Diana and Javed. There's a off-screen partnership here, but there's also a great on-screen partnership in terms of these lovely actors coming together. So what do you think the audiences can expect from this partnership between these talented actors?
I just feel like I have childhood memories, not just with Diana's character in the film, but Javed sir का एक शो हुआ करता था, बूगी वूगी। तो मैं एक बूगी वूगी रिजेक्ट हूँ। तो मेरी जर्नी बहुत ही लंबी रही है रिजेक्ट से यहाँ पर इस मंच में उनके साथ खड़े रह के इस बहुत ही बेहतरीन शो का हिस्सा बनना। And Karan, I am so happy you are here because thank you for just putting out these amazing stories for women who just want to be there, put their point, and be unapologetic about it. And Archit has given us a show that's so beautifully written. These are such deliciously meaty parts to play. So I'm super excited. And yeah, हमारा connection तो COVID के time से चल रहा है। हम किसी और project पे काम कर रहे थे उस वक्त, and मेरी पहली बात हुई थी उनसे जब हम कोविड के टाइम काम करने की कोशिश कर रहे थे। So I have so many wonderful partnerships here, individually with each and every person here and also collectively. So feel that this is super special for me. I'm so happy to be a part of it. And I'm so happy to be doing this with Diana. Women in power, it's just time to show how that goes. And two beautiful, strong, fierce women in power. It's always going to be fun to watch.
Super. Diana?
Tamannaah definitely said it all, but I'd say that the camaraderie between these three characters, it's what is really going to shine. It's something that I'm really looking forward to. I also want to say that this is going to be my debut OTT series. So to be able to do that with both Prime Video and Dharma is honestly the best thing I could have asked for. So I'm very, very, very excited.
Javed?
No, I read, it's an amazing script इन्होंने जो लिखी है और ये partners जो हैं, डेयरिंग भी है, केयरिंग भी है, शेयरिंग भी है, and bearing भी है, but bearing emotions. So it's a fantastic show and I'm really looking forward to working with these amazing women and an amazing team of technical people. Fantastic. Look forward.
Well, congratulations to the team of Daring Partners, and we're always very grateful to be able to tell stories. More power to our team at Dharmatic Entertainment, to Somen Mishra, who's helmed our division with such aplomb and with his sheer genius. And more than anything else, I'm so excited that finally I will be part of a picture. <laughs> And I won't have to step aside. May I please request everyone to come towards the center so we can capture this opportunity.
Gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। गोपीचंद को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम गोपीचंद द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और गोपीचंद ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई।
अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था, इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। गोपीचंद फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है। उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सुदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेधा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम gopichand द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और gopichand ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई।
अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। गोपीचंद फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है। उबायु प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद। रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित यह था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेधा का निर्देशन किया है। इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम gopichand द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और gopichand ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेदा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी।
Yeah. Yes sir. Sorry. Look right. Look straight in the camera, sir. Look at this camera. Madam थोड़ा टर्न हो जाए ना slightly. Yes ma'am. Thank you. Thanks a lot. हाँ यार थोड़ा इस तरफ आ जाए ना सेंटर में जरा सा। हाँ या तो बैकड्रॉप मिल जाएगा मुझे जरा। Yes sir. Yeah okay, look straight sir, camera. One more picture. मैंने फुल लेंथ भी लिया। Sir this side, this side, this side. Thank you.
Ruslan भाई, रुस्लान भाई।
Yes yes, हो गया, हो गया, आ जाओ, आ जाओ। वीडियो भी कर लें। Look straight in the camera sir. Photograph. Thank you.
Siddharth भाई आओ ना, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ।
थोड़ा नीचे बैठ जाना स्लाइटली। सिद्धार्थ जी यहाँ पे please sir. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yes sir, look front, look straight in the camera.
भाई सेंटर लुक, रुस्लान भाई।
Look at the right side first. <laughs> Then to the left side also, so they will also get nice shots there. Yeah, his single pictures. Yeah, now can you please look at my camera here first? Great, sir. I need your single shots.
Okay.
Yeah.
मैं उस तरफ चला जाऊँ।
Yes, sir. Look straight, sir. Look in camera. One more picture. Thank you. Thank you. <laughs> Everybody look straight in this camera here. यहाँ पे देखिए जरा, please. Look here, please. अरे मैडम जी. Done. हो गया जरा video. Thank you.
Thank you.
हमारे
Look straight. Video done. Video guys done. हाँ बोलिए आगे, that's it. थोड़ा लाइट्स ऑफ करना जरा, एलईडी का लाइट्स ऑफ करना जरा।
Bro, lights up, lights up.
Look here please.
Look here, look here.
Uncle ji. थोड़ा राइट लेफ्ट थोड़ा सा टर्न हो जाए ना, slightly. I need some actions also in the picture ना, थोड़ा सा।
वीडियो है क्या?
वीडियो भी है, स्टिल्स भी चल रहा है सर, दोनों चालू है। स्टैटिक में मजा नहीं आएगा पिक्चर्स में और वीडियो में। Yes sir. Done, thank you. और एक
रुस्लान भाई।
मैं खुद से impressed.
Thank you.
Tell you, I saw her performance. जब आप देखोगे ट्रेलर, ग्राफ ऐसे जाता है, from doing Kathak to playing a cop to solving a mystery to beating people up, सब चीज इन्होंने किया हुआ है in a few seconds from now. Now, ladies and gentlemen, मैं इनको कॉलेज से जानता हूं, सीनियर जूनियर वो सब बाद में बात करेंगे, पर इतने शार्प दिख रहे हैं 2024 में, because that shows his जुनून to keep pushing himself, keep pushing itself. उस टाइम भी हार्टथ्रॉब था, आज भी हार्टथ्रॉब है, and one of the most realistic performers. जब आप देखोगे, जब वो एक्टिंग करते हैं ना, पता भी नहीं चलता है कि he acts. Ladies and gentlemen, from looking like a chocolate boy hero to playing a cop who's solid. By God, देखोगे तो हिल जाओगे कुछ ही क्षणों में। Give it up for Ruslan!
साथ में अभी भी मिला था कुछ क्षणों पहले, तो उन्होंने मुझे वैसे ही सेंटी कर दिया क्योंकि मैं लखनऊ से हूं, वो भी लखनऊ से है। Now this gentleman, obviously, मैं बिलीव करता हूं कि डायरेक्टर्स का IQ, intelligent quotient तो हाई होना ही चाहिए, पर साथ में EQ बहुत to prime time television, whether it's writing, whether it's direction, but the biggest responsibility to make you think every step of the way. I'd like to call Anshuman Chaturvedi, Priyanka, Ruslan, and Anshuman. But before that, I love the whole concept. बहुत सारे trailer launches मैंने life में देखे हुए हैं, but मैंने पहली बार देखा जब family members भी audience में हैं. So give it up to the family members of everyone here. Come on. You know, जब तक family का support नहीं होता ना, तो कुछ नहीं होता है. All right. So thank you to all the family members who are present here as well. But the beauty of this trailer launch is, trailer दिखेगा, poster दिखेगा, questions होंगी. But I've got three beautiful babies who are to come on stage to present a bouquet to all three of you. बहुत सारे मैंने chief guest देखे हुए, ये best chief guest है in this world. So can I have the three little kids on stage, please? अरे ये भी आ जाओ, रुस्लान का बेटा यार, ये तो खुद हीरो है। तुम आओगे तो कोई पापा को नहीं। ये हमारा जो बहुत स्टाइलिश है, जो हमारे प्रोड्यूसर साहब से भी ज्यादा स्टाइलिश है। आपका नाम? अंगद के लिए तालियां please. Love your style. और ये जो अपने पिताजी को भी ओवरशैडो कर रहा है इस वक्त, व्हाट्स your name? मैं समझ नहीं आ रहा मैं किसको देखूं यार, दोनों ही इतने क्यूट हैं। Love you brother, so good to see you. ठीक है, you are my brother, okay? What are you? बोलो ब्रदर। ये भी मेरा सीनियर है। Can I request you to please get the bouquet, ताकि मेरे चीफ गेस्ट हमारे परफॉर्मर्स और डायरेक्टर को बुके दे दे। आप अपने पापा।
So ladies and gentlemen, मकसद है ये फिल्म, ट्रेलर, गाना, understanding what it is. But I was talking to the producer और उन्होंने कहा, Siddharth, yes, we want to make a difference to people's lives. He said, Siddharth, I want to get this film representing India, the soul of India, to the world. And they are taking this film to all the people understand what kind of films we are making. They've realized that it's only going to get bigger and better. So everybody put your hands up like this for Young India. Come on, come on, come on, everybody. So उस अरे पीछे काम करना है। बहुत सारे लंबे लंबे लेक्चर्स दिए ना, मैंने अपनी स्कूल टीचर की बात सुनी ना प्रिंसिपल की, तो इनकी भी बात मैं सुनने नहीं वाला हूं। Please, a big, big shout out to Siddharth Sibal, the producer. And he believes in the Make in India and Skill India programs, which he's spreading across the world. Give it up for Siddharth. Thank you so much. Now, before हम लोग गुफ्तगू करेंगे, मैं चाहूंगा कि आप लोग थोड़े साइड में आ जाए, because it's time for you to look at the poster, उसके बाद trailer, and then I'm going to be chatting with them, और उसके बाद get set.
ये आपकी डेब्यू होने वाली है, राइट? एंड आप 2 टाइम्स मिसेस इंडिया रह चुकी हैं, आप सीए रह चुकी हैं और है भी, जी हाँ है भी। यही होता है जब 49.6% struggling political science graduate show host करते हैं, ठीक है? तो then suddenly acting, क्या बचपन से ही कीड़ा था कि किसी ने बोल दिया कि प्रियंका you made for the big screen?
Well, acting का कीड़ा मुझे था तो बचपन से और हमेशा से I loved expressing myself through various expressions और मुझे बहुत अच्छा लगता था through different forms, maybe कभी डांस करके या अदरवाइज मैं वीडियोस बनाती रहती थी, कुछ भी, whatever, like I just felt कि कुछ ना किसी ना किसी वे में I should be connected to acting. And of course फिर चार्टर्ड अकाउंटेंसी की जर्नी थी, which everybody knows it takes time, so I was focusing on that. But side by side चल रहा था थोड़ा सा एक्टिंग का, and then of course I went into pageantry, जहाँ मैंने मिसेस इंडिया करा। वो भी बहुत ज़्यादा मेहनत वाला काम होता है, लोगों को लगता नहीं है, but it takes lot of courage, determination and lot of substance is required to be. And then I did it twice and then represented India. Then finally, and of course, meanwhile, I was going through various scripts, but ये script जब आई, मतलब आपने ट्रेलर देखा है, आपको पता चला होगा इसे कौन मना करेगा। It was such a challenging role and I was like, this is what I was waiting for and I have to do it.
Wow, and I'm so glad you did it as well. And this also clearly shows कि कैसे how Indian women and women across the world, how they do so many things simultaneously. India, India. Please अपने टीचर के बारे में मुझे कुछ बताइए।
So yes, जब ये मूवी थी तो उसमें लिखा था कि कथक का कुछ सीक्वेंस है, तो मेरा ध्यान पूरा उसमें था कि एक्शन सीक्वेंसेस हैं, डायलॉग्स हैं, वो मैंने पूरे 10 डेज लगा के ऑलमोस्ट रट रही थी, लिटरली कि पूरी स्क्रिप्ट स्टार्ट टू एंड मुझे याद हो, ताकि कोई ये ना बोले कि प्रोड्यूसर की वाइफ है तो स्क्रिप्ट याद नहीं है। <laughs> So नहीं, anyways, I mean, I just meant that of course I wanted to give my best and I give my best in everything that I do. So coming back to the point, yes, so Kathak मैंने उस टाइम पढ़ा स्क्रिप्ट में, वो चला गया। बाद में जब एक्चुअल रियलिटी में जब हमने शूट स्टार्ट करा एंड पता चला कि कथक करना है, I mean, and it's a great form of dance. I think I really respect all the Kathak teachers, and I was very scared also. And then somehow I was blessed to find Lalita Soni ma'am. I reached out to her, and when I told her that this is a concept which has Kathak in it, and Kathakar means telling stories through Kathak. That's what Inspector Sai does it. She connects the dots. She's intelligent in how she connects all the clues that she's getting, and then she tries to find the human trafficker at the end. So that's how the Kathakar comes into play. So I told her and she was like totally in it. She said, I will love to do it because कितने कम movies हैं आजकल जिसमें आपको ये classical dance देखने को क्या मिलता है और इस पे बनती है movies. So I think हमें कुछ दिन मिले थे, <laughs> 3 दिन, उसमें हमने मैम ने मुझे कथक सिखाया जो I mean really thank you, a big thanks to you. I would want to come on stage.
आइए ना ma'am. Ma'am से टेंशन मत ले भाई, तू बहुत स्वीट है। अगले फिल्म में इसको भी हीरो बनाना, बहुत स्मार्ट है बाबा। Thank you brother, thank you so much. मैं चाहूंगा ma'am, Kathak, is it very very difficult for a person to learn? हम लोग को नहीं मालूम है क्योंकि I anyways have two left feet. और आपकी स्टूडेंट कैसी थे? कोशिश तो करो मैम, अलाउड है ना? ठीक है, टीचर को ना नहीं बोलते।
मैं तो एकदम गलत कर दूंगा। हाँ? एकदम गलत कर दूंगा।
भाई टेंशन मत लो, कोशिश कोशिश। कैसे आप लोग इतने सारे चीजें करते हो? Even that little baby brother of mine who agrees, वो ओ बोल रहा है। Anshuman,
Ji sir.
crime thriller, And most importantly, जब मैं आपके प्रोड्यूसर साहब से बात कर रहा था, उन्होंने कहा इसमें इंडिया का रूह है, which is Kathak. Kathak कैसे एक क्राइम थ्रिलर में फिट होता है, मुझे समझ नहीं आता, पर आप बताइएगा जरूर।
सर, मुझे लगता है जब पर्सनल ट्रेजेडी ह्यूमन ट्रेजेडी के साथ इम्ब्यूड होती है ना, तो एक अलग लय में चली जाती है, अलग सुर में चली जाती है। तो this story is more about personal tragedy which Sai Mahale goes through, and it imbues her personal tragedy into human tragedy, that is child trafficking. So both turn into a kathakar.
Wow, talking about the senior most member here on stage, Ruslan. नहीं देखा जाए सच में दिखते नहीं है, पर ये अलग बात है। तो सीनियर मोस्ट मेंबर, ये खिताब पाने में कैसा लग रहा है मेरे भाई?
मुझे तो अजीब लग रहा है और आप सबको भी अजीब ही लग रहा होगा, सीनियर का हूं मैं। अरे I am still learning, I am still growing. और मैं जब भी कुछ नया करता हूँ तो मुझे तो ऐसा ही लगता है कि मेरे लिए पहला मौका है। अभी ये फिल्म अगर आप देखोगे, पुलिस इंस्पेक्टर का रोल किया है, तो it was the first time for me, तो मैं तो यहीं पर भी सीख ही रहा था। And when I got cast, Anshuman sent me the script, तो I read the script, I said यार ये रोल तो बहुत अच्छा है, ये करना है। तो I messaged him immediately, yes I am on, I want to do this. सब ओके हो गया। फिर इसने मेरे को एक हफ्ते के लिए कॉल ही नहीं किया। फिर मुझे लग रहा था यार कि स्क्रिप्ट पढ़ लिया, कैरेक्टर पसंद आ गया और करने का वो जोश भी आ गया अंदर से कि यार कुछ नया करना है। बट फिर डायरेक्टर का कॉल नहीं आता है तो फिर वापस आप सोचते हो कि कोई और मिल गया होगा मुझसे बेटर। तो एक हफ्ते बाद मैंने वापस मैसेज किया कि भाई हो रहा है नहीं हो रहा है, मतलब मेरा ना कुछ और डेट्स आ रहे हैं, मैं बिजी होने वाला हूँ, तो बता दो। तो इन्होंने बताया कि no no, you are on for it. So I am very glad that I got this opportunity और बहुत मजा आया मुझे। Like you know, if you watch this movie, जो ट्रेलर भी आपने देखा होगा, it's a fun shoot, लग रहा है देख के कि यार मस्ती की है, and it's energetic, it's action, it's a lot of drama, and it's a very well written script. So I am very happy to be a part of this.
मैं ये जानना चाहता हूं अंशुमन जी, मेरे कॉलेज के दोस्त को एक हफ्ता आपने क्यों रुकाया सर?
जी।
मैं बहुत पर्सनली इसको ले रहा हूं।
मेरे प्रोड्यूसर्स बॉम्बे पहुंचे नहीं थे तो उसका वेट चल रहा है।
माने ये भाई साहब के चक्कर में।
जी।
इधर आइए सर, आप अनसंग हीरो नहीं हो सकते, आइए इधर please, we have to clarify this. इधर आइए सर, इतना handsome senior actor,
All apologies, ऐसा कुछ नहीं था, वो फ्लाइट डिले हो गई थी, I think that's why.
एक हफ्ता डिले हो गई थी फ्लाइट, मतलब आप एयरपोर्ट पे थे।
भाई एक हफ्ता मैंने कभी नहीं सुनी, बहुत बड़ी गोली है सर ये। But it's okay, we are all here together, that's what counts, right?
Priyanka, child trafficking, right? बहुत सॉलिड मैसेज है और ये होता है। साथ में I am very happy and I am very proud. मुझे लगता है एक्टिंग के साथ साथ सेलिब्रिटी स्टेटस जो लोग कहते हैं वो आता है, but we got to give back. That's what is very important. You got to keep giving back to society. ये फाउंडेशन जो आपका है वो करता क्या है, डेप्थ में बताइए ताकि हम लोग सब आपके साथ हाथ पकड़ के आगे बढ़े। एंड चाइल्ड ट्रैफिकिंग पर जब आप फिल्म करती है एज एन एक्ट्रेस, क्या वो आपको इमोशनली ड्रेन आउट करता है?
Yeah, actually, Kathakar it had a very sensitive topic, that is human trafficking. And we all know that in today's time, in a lot of countries, it still happens. It's a very, very sad reality. And जब ये स्क्रिप्ट मेरे पास आई, तो एक जो सबसे कॉमन पॉइंट मुझे दिखा वो था जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का था टॉपिक, because मैं एक फाउंडेशन के साथ जुड़ी हूँ जिसका नाम है कॉज फाउंडेशन। एंड हम लोग उनके साथ मिलकर एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं जो भी विक्टिम्स ऑफ अब्यूज़ हैं और जो इस तरह के हीनियस क्राइम से निकलते हैं, सो that उनको थोड़ा सा पुश मिले एक अपने पैरों पे खड़े होने के लिए। जब ये मूवी की स्क्रिप्ट मैंने पढ़ी तो लगा कि it was very difficult for me because I am a very emotional person, okay, and मैं सीरियसली कुछ ऐसा मूवीज़ में देख भी नहीं पाती हूँ, कुछ दिखता है मुझे मैं हमेशा शट डाउन कर देती हूँ और I get into tears. So literally जब मैं मूवी के कुछ सीन्स इनैक्ट कर रही थी, I did not use glycerine, Anshuman ji बताएंगे। He asked me, but I said नहीं, let me get into the character fully and let me try to do it. दो तीन जगह पे ऐसा हुआ लिटरली जहाँ पे मतलब it took me lot of time, I will say emotional drainage, but और जब ये कैमरा रोल्स एक्शन फिनिश भी हुआ उसके बाद भी मुझे बहुत टाइम मिल लगा इस कैरेक्टर से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि दो तीन जगह पे ऐसा हुआ मेरे साथ जहाँ पे मैं बिल्कुल कैरेक्टर में घुस गई थी और मुझे लगा कि सीरियसली बहुत ख़राब चीज़ है ये जो होती है, ये होनी ही नहीं चाहिए। I mean, I wish it could be eradicated from the world entirely, but I hope हमारा ये जो मूवी है कुछ मैसेज दे लोगों को and it should be eradicated fully.
I am sure we are all with you in this movement. Ruslan, आप भी अभी पापा बन चुके हो, हमारे छोटे भाई के लिए तालियां please. What a dad you are, brother. Just looking like a wow. हम लोग as fathers बहुत sensitive होने लग जाते हैं, right? Especially when you have your own babies and then suddenly you do a film on child trafficking. तुम्हारे लिए भी ये emotional upheaval था?
This script, this story, it is emotional, especially her character, because her character is dealing with the child trafficking case. तो बहुत कुछ है इस फिल्म में, and मैं जब प्रियंका के साथ परफॉर्म कर रहा था और जो स्क्रिप्ट भी मैंने पढ़ी थी, मुझे नहीं पता था एक्टर कौन है। बाद में पता चला कि जो प्रोड्यूसर है उनकी वाइफ एक्ट्रेस है। तो नॉर्मली जब ऐसी फिल्म ऑफर होती है तो आपको ऐसा लगता है कि यार अभी क्या होगा इस स्क्रिप्ट का, because ये जो रोल है इतना मुश्किल रोल है, क्या ये एक्ट्रेस इसे कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी। But when we were working together on the second day I told her कि you have it in you, आप एक एक्ट्रेस हो, you are an actor, and I think that is a big compliment because you are performing with somebody जो पहले से सोच रहा है कि यार प्रोड्यूसर की वाइफ क्या परफॉर्म करेगी, जबकि स्क्रिप्ट इतना टफ है, परफॉर्मेंस कैरेक्टर इतना मुश्किल है पोर्ट्रे करने के लिए, but she did a really good job and I was very impressed. And it has so many nuances, specially her character, क्योंकि इमोशन भी है, एक्शन भी है, she's in the police force where the men are judging her, which a true woman in India goes through, all the aspects, and they have to come out always proving themselves, always winning. So I think it's a great character and she's done a great job.
देखिए, इन्होंने 5 मिनट बिताया आपकी तारीफ करने के लिए, तो 1 मिनट तो आपको बिताना इनके ऊपर। 5:1 भी चलेगा पर चलेगा।
Like, honestly, if I start talking about Ruslan, it cannot end in 1 minute because literally he is such a natural actor. Like, he knows, like वो script पढ़ते हैं और एकदम से लगता है कि बस मतलब he's there. Like he knows what emotions have to come out and it is very, very natural. I think that's the biggest compliment for any actor. लगता ही नहीं कि वो acting कर रहे हैं, पहली बात. And also I want to add on here that he guided me at many places. मतलब especially जो climax का scene था, I still remember, like he was telling me, this is your moment, like feel like that. So it really helps if it comes from the senior most actor. I'm just repeating his word.
दोस्तों, अगर इस इवेंट के बाद मैं अस्पताल में हूं तो प्लीज मुझे विजिट करना। शक्ल से दिखता नहीं हूं पर हूं अच्छा इंसान। भाई, आपके लिए टफेस्ट सीन क्या था एज अ डायरेक्टर?
सारे फैमिली पे, घर पे पेरेंट्स के साथ जो फादर के साथ सीन है, जो when father dies, action scene मेरे लिए ज़्यादा टफ नहीं थे प्रियंका के केस में, लेकिन जहाँ पे कहीं ना कहीं पर्सनल ट्रेजेडी के सीन्स हैं वो सारे बहुत इंपॉर्टेंट थे। पर her father is being gunned down in the scene, it's a very important scene because she is an underdog. She in the entire script she is an underdog, and how she becomes a full grown dog, that is the story for me. And because she, when first time I met her, I never met her. I met her through my senior Urvashi, and जो है
यहाँ पे सारे सीनियर्स ही हैं क्या?
ये सीनियर, वो सीनियर, सबको यहाँ जवान दिखना है बैठ के।
I met Ruslan through Ramnitu Chaudhary. She herself is a big actor, over there, sitting over there. So,
मैं बताता हूँ। So you see that pretty lady here? हाँ, वो हीरोइन है वहाँ पे, तो उनको मैं सालों से जानता हूँ।
हाँ, इनको आप बड़ी बहन बहुत टाइम से मानते हैं।
ये इतनी बड़ी नहीं है मुझसे, सब बड़ी है मुझसे, हाँ ये छोटी है मुझसे। एनीवे, तो I know her as an actor and उन्होंने रेकमेंड किया था मुझे, which I thought was opposite her in the beginning.
ji.
Then it wasn't her, then it was you, but you did a great job. <laughs> तो anyway, मैं सिर्फ I was actually surprised कि पुलिस का रोल मुझे कभी कोई ऑफर नहीं करता, कोई रेकमेंड नहीं करता। And I want to know Anshuman से कि उनके दिमाग में क्या चल रहा था। ये जो एक हफ्ता था, जो ब्रेक लिया था, उसमें सोचा होगा कुछ ना कुछ कि किसी और को ले, मतलब how did you cast me for this? मैं भी होस्ट कर लूँ थोड़ा।
मैं जा रहा समोसे बेचने, आप शो होस्ट करिए। No, but that's actually, देखो, he's got a very chocolate boy kind of a perception, right? Look से लगता है कि boy next door, chocolate boy. Interesting question, इनको कैसे आपने कॉप के किरदार में सोचा?
Sir, I don't judge people. I am very instinctive and I had heard good things about him. I never met Priyanka, but the minute I met her, I knew she is my leading lady. And मतलब I am very instinctive and पका पकाया तो सबको मिल जाता है, but अगर बिना पका पकाया मिले तो मज़ा अलग है ना। फिर एक अलग जर्नी थी कि हम जानते नहीं थे, हमने काम नहीं देखा था, लेकिन फिर शेप अलग लेता है, फिर वो ग्रोथ अलग होती है, जर्नी अलग होती है।
तो अभी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कथक, राइट?
gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम gopichand द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और gopichand ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था, इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ संतों, अधोरों और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेधा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम gopichand द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और gopichand ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित यह था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेदा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। गोपीचंद इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। गोपीचंद की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। गोपीचंद को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम गोपीचंद द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और गोपीचंद ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और गोपीचंद ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेदा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। gopichand की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। gopichand को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम gopichand द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और gopichand ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और gopichand ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्य को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था, इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेदा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। गोपीचंद इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी। गोपीचंद की फिल्म bhimaa देखने से पहले यह जाने फिल्म का पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। गोपीचंद को हिट हुए बहुत ही लंबा समय हो गया है और अभिनेता की उम्मीदें एक्शन ड्रामा bhimaa पर टिकी है। कन्नड़ फिल्म निर्माता ए हर्ष ने इस फिल्म का निर्देशन किया है, जिसमें malvika sharma और priya bhavani shankar मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने अपने ट्रेलर से अच्छी चर्चा पैदा की और इस शुभ महाशिवरात्रि के दिन स्क्रीन पर रिलीज हुई। bhimaa एक चंचल पुलिस वाला है जिसके अपराधियों से निपटने की एक अनूठी शैली है। वो भवानी के लिए गले का दर्द बन जाता है, जो महेंद्रगिरी पर अपना नियंत्रण रखता है। भीम को एक स्कूल टीचर विद्या से प्यार हो जाता है। विद्या के मन में रविंद्र वर्मा के प्रति बहुत ही सम्मान है, जो कुछ औषधीय पत्तियों के माध्यम से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करता है। रविंद्र वर्मा भीम से एक मदद मांगता है जो भीम के जीवन को उलट पुलट कर देती है। ऐसा क्या है जो रविंद्र वर्मा ने भीम से पूछा? भवानी ने भीम के क्रोध से बचने का प्रयास कैसे किया? बाद में क्या हुआ? जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। हाल के दिनों में भीम गोपीचंद द्वारा निभाई गई सबसे बड़ी भूमिका है। निर्देशक ने फिल्म को एक अलग अनुभव देने के लिए भीम की भूमिका में कुछ विशेषताएं जोड़ी और गोपीचंद ने चंचल पुलिस वाले की भूमिका असाधारण रूप से निभाई। अभिनेता इतने ऊर्जावान कभी नहीं दिखे और उनका मर्दाना लुक और मर्दाना अवतार लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। उनकी भूमिका एक और आयाम है और गोपीचंद ने इसमें भी अच्छा बदलाव दिखाया है। फिल्म एक दिलचस्प नोट पर शुरू होती है जिसमें एक वॉइस ओवर होता है जिसमें पशु मुनि क्षेत्रम की उत्पत्ति की व्याख्या की जाती है। लगभग 15 मिनट तक चलने वाला ये आरंभिक क्रम हमारा ध्यान आकर्षित करेगा। इंटरवल एपिसोड दाव को बढ़ाता है और हमें दूसरे भाग के लिए उत्सुक बनाता है। प्री क्लाइमैक्स के दौरान malvika sharma की भूमिका को अधिक महत्व मिलता है और अभिनेत्री ने यह अच्छा प्रदर्शन किया है। नरेश मुकेश तिवारी, रघु बाबू और चम्मक चंद्र अपनी भूमिकाओं में अच्छे हैं। आखिरी आधे घंटे में फिल्म अपने चरम पर पहुंच जाती है। भावनाओं, शक्तिशाली संवादों, मुख्य मोड़ और वीरता के उत्थान के दृश्यों को यहाँ बड़े करीने से प्रस्तुत किया गया है और इसके कारण तीव्र प्रदर्शन बड़े पैमाने पर क्लिक करता है। वेनेला किशोर और रोहिणी से जुड़े कुछ हास्य क्षण अच्छे आए हैं। एक्शन दृश्यों की कल्पना शानदार ढंग से की गई है। रवि बसरूर का प्रभावशाली बैकग्राउंड स्कोर हाई वोल्टेज रोंगटे खड़े कर देने वाले दृश्य को अगले स्तर पर ले जाता है। अच्छे परिचयात्मक एपिसोड के बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है, धीरे धीरे अपनी पकड़ खोती जाती है। लव ट्रैक पेश होते ही फिल्म में रुकावट आ जाती है। ये समझ में आता है कि निर्माताओं ने बड़े पैमाने पर दर्शकों को ध्यान में रखते हुए फिल्म बनाई है, लेकिन जिस तरह से पूरे प्रेम भाग को डिजाइन किया गया है वो अश्लील है और दर्शकों के कुछ वर्गों के लिए असहज होगा। पहला भाग पूरी तरीके से भीम के चरित्र चित्रण के लिए समर्पित है, लेकिन समस्या ये है कि प्रेम ट्रैक द्वारा बहुत ही अधिक स्क्रीन टाइम लिया जाता है। फिल्म में मुख्य बिंदु को बेहतर तरीके से उजागर किया जा सकता था। इसे आधे रास्ते के दौरान ही लाया गया है और दूसरे मुख्य पात्र जिसके आधार पर पूरा दूसरा भाग निर्भर करता है को अधिक स्थान दिया जाना चाहिए था। संवाद, रोमांटिक दृश्य और भयानक दृश्य फिल्म की अपील को व्यापक दर्शकों तक सीमित कर सकते हैं। अच्छे पीछे की शैली की पटकथा का अत्यधिक उपयोग कई बार भ्रम पैदा कर देगा, क्योंकि समय सीमा का पालन करना मुश्किल हो जाएगा। priya bhavani shankar ने अच्छा अभिनय किया है, लेकिन उनकी भूमिका में गहराई नहीं है। इन दिनों अधिकांश फिल्मों में आश्चर्यजनक दृश्य होते हैं और bhimaa भी अलग नहीं है। स्वामी जे गौड़ा की सिनेमाटोग्राफी शीर्ष स्तर की है और विशेष रूप से रात के दृश्य को उनके लेंस के माध्यम से अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया गया है। उत्पादन मूल्य उत्तम है, गाने अच्छे हैं, लेकिन रवि बसरूर का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है। इस तरह की मास फिल्मों में अच्छे एक्शन दृश्यों की आवश्यकता होती है और bhimaa को इस पहलू में इसका अधिकार मिलता है। निर्देशक ए हर्ष ने इस मास एक्शन ड्रामा में एक फंतासी तत्वों को शामिल किया। सामूहिक दृश्य और चरमोत्कर्ष भाग बड़े करीने से प्रस्तुत किए गए हैं। उन्होंने gopichand को भी दमदार तरीके से दिखाया, लेकिन जिस तरह से प्रेम ट्रैक लिखा और दिखाया गया है वो निराशाजनक है। ये फिल्म की सबसे बड़ी खामी है और ये कुछ हद तक प्रभाव को बाधित करेगी। जैसा कि पहले कहा गया है, आगे पीछे का पटकथा कई बार भ्रमित करने वाला होती है। कुल मिलाकर bhimaa एक विशाल एक्शन ड्रामा है जिसके दोनों हिस्सों में कुछ अच्छे क्षण है। gopichand फिल्म में अति सक्रिय है और उन्होंने गहन अभिनय किया है। शुरुआत, अंतराल और आखिरी आधे घंटे को अच्छे से संभाला गया है, लेकिन बाकी हिस्सों को बेहतर क्रियान्वित की जरूरत है।
उबाऊ प्रेम ट्रैक एक ऐसा पहलू है जो फिल्म को काफी कमजोर कर देता है। मुख्य बिंदु को अधिक उजागर किया जाना चाहिए था और फिल्म की क्षमता का पूरी तरीके से उपयोग नहीं किया गया है। ये फिल्म अन्य वर्गों की तुलना में बड़े पैमाने पर दर्शकों को पसंद आएगी। एक्शन से भरपूर फिल्म लेकर आ रहे गोपीचंद, रिलीज हुआ फिल्म bhimaa का ट्रेलर। माचो हीरो गोपीचंद की अगली फिल्म bhimaa एक अनोखी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन ए हर्ष ने किया है और इसका निर्माण श्री सत्य साई आर्ट्स के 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 राधा मोहन ने किया है। ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। टीम ने आक्रामक प्रचार का विकल्प चुना और टीजर के साथ साथ पहले दो गानों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। ट्रेलर की शुरुआत कुछ सांतो ओधोरो और भक्तों द्वारा परशुराम द्वारा निर्मित भगवान शिव मंदिर में विशेष पूजा करने के साथ एक रोमांचक नोट पर होती है। ये परशुराम क्षेत्र में स्थित या था जहां राक्षस भक्तों को परेशान करते थे। फिर उन्हें बचाने के लिए गोपीचंद द्वारा निभाया गया ब्रह्मा राक्षस सूदू आता है। जहां टीजर और गानों में अब तक केवल गोपीचंद के पुलिस वाले अवतार ने ही आश्चर्यचकित किया था, वही ट्रेलर ने उनका द्वारा निभाए गए दूसरे किरदार को पेश किया है। ये बिल्कुल अलग लुक है और किरदार अधिक गहन है। गोपीचंद ने दो अलग अलग भूमिकाओं में अपने दमदार प्रदर्शन से महफिल लूट ली। क्लिप में priya bhavani shankar और malvika sharma ने भी काम किया है। हर्ष अपने निर्देशन में शानदार है, जबकि रवि बसरूर का स्कोर गोपीचंद की वीरता को और बढ़ा देता है। स्वामी जे गौड़ा भी अपने उत्कृष्ट कैमरा वर्क के लिए विशेष उल्लेख के पात्र है। श्री सत्य साई आर्ट्स के उत्पादन मूल्य उच्च स्तर के हैं। bhimaa 8 मार्च को महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन ए हर्ष ने किया है। श्री सत्य साई आर्ट्स के बैनर तले के के राधा मोहन द्वारा निर्मित है। स्वामी जे गौड़ा सिनेमाटोग्राफी संभालते हैं, जबकि अज्जू महंकाली संवाद लिखते हैं। कुल मिलाकर bhimaa का ट्रेलर एक अद्वितीय आध्यात्मिक स्पर्श के साथ एक रोमांचक एक्शन से भरपूर फिल्म का वादा करता है। गोपीचंद का दोहरा रूप और अलौकिक तत्व कहानी में उत्सुकता जोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने पर एक रोमांचक सिनेमाई अनुभव प्रदान करेगी। कैसा है गोपीचंद की फिल्म bhimaa का ट्रेलर, यह जाने पूरा रिव्यू, वो भी हिंदी में। गोपीचंद तेलुगु उद्योग में सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक है, लेकिन अभिनेता ने हाल ही में अपनी स्क्रिप्ट की पसंद से दर्शकों को निराश किया है। उनकी आगामी फिल्म bhimaa आशाजनक लग रही है और फिल्म के टीजर ने फिल्म प्रेमियों में आत्मविश्वास पैदा किया है। ये हर्षा, जिन्होंने हाल ही में कन्नड़ हिट फिल्म बेदा का निर्देशन किया है, इस एक्शन ड्रामा का निर्देशन कर रहे हैं। निर्माताओं ने एक कार्यक्रम में ट्रेलर लॉन्च किया। 2 मिनट की इस वीडियो में पहला मिनट भीम की दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया है। ट्रेलर में परशुराम के बारे में बात की गई है, जिन्होंने परशुमणि क्षेत्र नामक एक अलग स्थान बनाया। ऐसा माना जाता है कि यह भगवान शिव विराजमान है। जब कुछ राक्षस परेशानी पैदा करते हैं तो भगवान शिव उन्हें नियंत्रित करने के लिए एक और शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस को भेजते हैं। ट्रेलर का अगला भाग एक्शन तत्वों और नायक के चरित्र चित्रण को दर्शाती है। gopichand इस तीव्र प्रचार सामग्री में अद्भुत है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, माचो लुक और डायलॉग डिलीवरी लाजवाब है। एक पुलिसकर्मी और परशुरामणि क्षेत्र के बीच क्या संबंध है? कहानी में priya bhavani shankar और malvika sharma की क्या भूमिकाएं हैं? निर्माताओं ने जानबूझकर इन विवरणों को छिपाया, जिससे सस्पेंस बढ़ गया। ट्रेलर एक ही समय में आकर्षक और दिलचस्प है। अगर ठीक से देखा जाए तो ज्यादा कुछ पता नहीं चलता। ट्रेलर में कुछ ही शॉट्स का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लगता है कि निर्माता चाहते हैं कि दर्शकों को सभी एक्शन, रोमांच और ड्रामा का अनुभव केवल बड़े पर्दे पर ही मिले। के के राधा मोहन श्री सत्या साई आर्ट्स के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण कर रहे हैं। रवि बसरूर धुन तैयार कर रहे हैं। फिल्म 8 मार्च को रिलीज होगी।